आपको बहन से प्रेम है, बहन को भाई से प्रेम है, तो उनसे एफिडेविट ले लीजिए ना कि मुझको इस प्रॉपर्टी में से हिस्सा नहीं चाहिए। कोई रिकॉर्ड नहीं है, कोई सबूत नहीं है, चाहे सर्वे के पहले का हो, सर्वे के बाद का हो। ऐसे तो ज़मीन सरकार का बहुत सारे लोग जोत के खा रहे हैं, सरकार का ज़मीन उनके नाम पर थोड़ी चला जाएगा। मेरा कहना कि पहचान खाता खेसरा से हम जोत रहे हैं, लेकिन आपके वंश में, वृक्ष में कोई तो एक होगा जिसके नाम पर ज़मीन होगा, चाहे वो अंग्रेज के ज़माने में पट्टा मिला हो, चाहे बंदोबस्ती हुआ हो, चाहे आपको लीज मिला हो, चाहे रजिस्ट्री हुआ हो, चाहे सर्वे हुआ हो, डिविजनल सर्वे हुआ हो, क्लस्टर सर्वे हुआ, प्रूफ तो जो प्रूफ नहीं दिखाएंगे उनका ज़मीन नहीं होगा।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities को। मेरा नाम अभिषेक है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए पूर्व राजस्व मंत्री Ram Surat Rai हैं, इनसे बातचीत करेंगे। जमीन सर्वे का काम चल रहा है, लेकिन विपक्ष कह रहा है कि ये खून होगा, इससे मर्डर होगा, हत्याएं होंगी बिहार में। इस जमीन के काम को लोगों को परेशान करने के लिए काम दिया जा रहा है, अधिकारी पैसा ले रहे हैं।
खूनी खून का ही बात करता है, जो खूनी है उसको खून का ही उदाहरण समझ में आता है। ये झगड़ा सुलझाने के लिए कार्यक्रम किया जा रहा है जिसके तहत लोगों का, पूर्वजों का जमीन जो इसके परदादा के नाम पर आज तक बंटवारा नहीं हुआ है, सरकार ने यह स्वतः अधिकार दिया है कि आप स्वतः वंशावली बना करके दीजिए, आपका जमीन आपके बच्चों के नाम पर चला जाएगा। तो जो लोग बेईमान होंगे, जो लोग बेईमानी करना चाहते होंगे, उनको थोड़ा पेट में दर्द होगा। जो लोग भाई बहन को हिस्सा नहीं देना चाहते हैं वो ऐसे लोगों को दर्द होगा। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो यह नियम लागू किया है स्वागत योग्य है, और यह नियम पहले से था और इस सर इस, इस सर्वे को पहले हो जाना चाहिए था, क्योंकि जब मैं मंत्रिमंडल से जब हमारी गठबंधन की सरकार हटी, उसी समय मुजफ्फरपुर जिला, अन्य जिला को भी ब्लॉक को हमने चिन्हित करके ओके कर दिया था।
आपके समय से ही।
लेकिन इस दो साल में जो विगत 18 महीने 17 महीने की जो सरकार थी, उसने एक कदम भी चींटी की तरह आगे बढ़ने का काम नहीं किया। अभी माननीय जो हमारे वर्तमान मंत्री हैं DilipJaiswal जी, उन्होंने इस काम को स्टार्ट कराया है। इसके लिए मैं उनको धन्यवाद देता हूं, माननीय मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देता हूं कि ये सबके बेटे पोते खतियानधारी बन जाएंगे, ऐसी व्यवस्था है। जो जमीन डिस्प्यूट है वो डिस्प्यूट रहेगा, जो फ्रेश है वो सर्वे हो जाएगा, तो उतना तो विवाद समाप्त हो जाएगा ना।
लेकिन इसमें दिक्कत आ रही है कि कार्यालयों से खतियान में प्रॉब्लम आ रही है। खतियान क्या देना ही होगा?
नहीं नहीं, एक नहीं नहीं, जैसे खतियान आपको सबूत तो बताना ही होगा ना। आपने अगर कोई सबूत ही नहीं लिया आज तक, पाँच मिनट, जैसे आप जमीन दादा परदादा लिखा है, आपके पास पेपर नहीं है, या किसी भाई ने लेके उसको अकेले चुपचाप रख लिया, जो घर का बड़ा भाई था वो किसी को कागज़ नहीं दे रहा है।
खतियान देना
तो आज के दिन में सर्टिफाई कॉपी हो, ऑनलाइन हो, कुछ तो सबूत दिखाना पड़ेगा ना आपको कि हम इस ज़मीन के मालिक हैं, हमारे दादा के नाम पर हैं, वंशावली में हम परपोता हैं। तो आपको आधार तो बताना पड़ेगा। तो आधार आपके पास होना चाहिए था पहले से। कोई लोग कहते हैं कि जल गया, कोई लोग कहते हैं कि खो गया, कोई लोग कहते हैं कि डूब गया पानी में, तो ऐसे लोग को तो निकालना ही पड़ेगा। अभिलेखागार से सारे रिकॉर्ड लेकर के, अंचल से लेकर के हो, जिला से लेकर के हो, चकबंदी से लेकर के हो, कुछ ना कुछ तो प्रूफ दिखाना होगा। जो प्रूफ ही नहीं दिखाएंगे तो सिर्फ जमीन जोतेंगे, उनको जमीन नहीं होगा उनका।
तो खतियान दिखाना होगा,
खतियान दिखावे, केवला दिखावे, पट्टा दिखावे, बंदोबस्ती दिखावे, आखिर तो अधिकार पत्र तो दिखाना होगा।
लोग वंशावली को लेकर दौड़ रहे हैं, वंशावली में बहन का नाम या बेटी का नाम।
नहीं नहीं देखिए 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 नहीं नहीं, एक पहले मैंने कहा, हम अगर अपने दादा के दो भाई हैं, दो भाई के आठ भाई हैं, आठ बहन हैं, तो नाम तो दर्शाना पड़ेगा ना। ठीक है, आपको बहन से प्रेम है, बहन को भाई से प्रेम है, तो उनसे एफिडेविट ले लीजिए ना कि मुझको इस प्रॉपर्टी में से हिस्सा नहीं चाहिए, हम पाँच इकट्ठा लेंगे। हम लोगों ने भी किया है। तो लोग करना नहीं चाहते, तो वो तो बहन है, भाई से नहीं करना चाहता है, समस्या तो ये है। तो बेईमानी तो लोगों के मन में है।
अच्छा, जिसका खाता खत, खतियान नहीं है लेकिन खाता खेसरा नंबर पता है और जमीन का पोजीशन भी है, उसका क्या होगा?
नहीं, जिनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं है, कोई सबूत नहीं है, चाहे सर्वे के पहले का हो, सर्वे के बाद का हो, ऐसे तो ज़मीन सरकार का बहुत सारे लोग जोत के खा रहे हैं, सरकार का ज़मीन उनके नाम पर थोड़ी चला जाएगा। मेरा कहना कि पहचान खाता खेसरा से हम जोत रहे हैं, लेकिन आपके वंश में, वृक्ष में कोई तो एक होगा जिसके नाम पर ज़मीन होगा, चाहे वो अंग्रेज के ज़माने में पट्टा मिला हो, चाहे बंदोबस्ती हुआ हो, चाहे आपको लीज मिला हो, चाहे रजिस्ट्री हुआ हो, चाहे सर्वे हुआ हो, डिविजनल सर्वे हुआ हो, क्लस्टर सर्वे हुआ, प्रूफ तो जो प्रूफ नहीं दिखाएंगे उनका ज़मीन नहीं होगा।
अच्छा, पर्चाधारियों के लिए क्या है? पर्चाधारियों का क्या होगा?
नहीं नहीं, बिल्कुल पर्चाधारी जिनको पर्चा सरकार ने दिया उनके नाम पर बाजाबते सर्वे होगा और वो लिखा जाएगा bihar sarkar गरमेजरुआ है और फलाने माझी के नाम पर है, इनके दखल कब्जा में है। जो पर्चाधारी गरीब है, मैं तमाम आपके चैनल से वैसे गरीबों से आग्रह करना चाहूँगा कि तमाम आज के दिन में चुनाव के समय में बहुत सारे लोग जाएंगे जो आपको बरगलाने का प्रयास करेंगे। जो ज़मीन आप जिस तरह से घर बना के रह रहे हैं, आप इत्मीनान से रहिए, वो ज़मीन अगर सरकार के द्वारा पर्चा मिला है तो वो ज़मीन आपका है, आपका ही रहेगा। जीवन में कभी बेचने का अधिकार किसी को नहीं मिलता है। घर बना के पुश्त दर पुश्त रहिए, सरकार आपको कुछ छेड़खानी नहीं करने जा रही है।
मान लीजिए जैसे बंदोबस्ती पर्चा भी मिलता है तो वो सब अगर नहीं है लेकिन जमीन पर वो लोग रह रहे हैं, पर्चा खो गया या
भैया एक बात, आप मोटरसाइकिल चलाना पेपर नहीं है तो गलत बात है ना। आप जो लोग कहते कुछ नहीं है तो सीधे जमीन जोत के खा रहे हैं, ये कैसे होगा? यही तो झगड़ा का जड़ है।
आप सरकार की ज़मीन हड़पते जा रहे हैं, आप दूसरे के ज़मीन हड़पते जा रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मालिक हम हैं। यही चीज़ मैं सही से बोलता हूँ तो लोगों को तकलीफ होता है। मेरा कहना है कि सरकार अच्छे के लिए काम करती है, जहाँ काम अच्छे होते हैं वहाँ बुरे भी लोग सोचने लगते हैं। तो कहीं झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जो प्रॉपर्टी आपका रहेगा, लेकिन प्रूफ दिखाना होगा। सीधे कह देंगे, सीधे कह देंगे गांधी मैदान हमारा है तो हो जाएगा, हमको खाता खसरा नंबर मालूम है, हमको दे दीजिएगा, सरकार देगी हमको नहीं देगी। इसीलिए जो भी ज़मीन पर आपका घर, हाँ दलित है, शोषित है, वंचित है, सुयोग श्रेणी में है, जिसको पर्चा मिला हुआ है उसको पर्चा मालिक रहेगा, वो मालिक रहेगा, लेकिन बेचने का अधिकार नहीं है। उसके नाम पर नया खतियान सर्वे हो जाएगा कि हाँ ये फलाने माझी, फलाने मुसहर, फलाने राम, फलाने पासवान के, फलाने राय के नाम पर है और ये कब्जे है, इनको पर्चा मिला है, खतियानधारी हो जाएंगे।
अच्छा, पुराने जो लोग थे उन्होंने अपनी अपनी ज़मीनें दान में दे दी थी, अपने मतलब जो काम करने वाले थे वो।
तो bihar sarkar का हुआ, दान दे दिया तो देना होगा। अब जो नया पूर्वज लड़का जो, जो कहता है कि हमारे बाबा दिले है ना, अब हमरा चल, तो नहीं चलेगा वो। जो हमारे पूर्वज, जो चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, जिसने वक्फ बोर्ड में दान दिया, कब्रिस्तान में दान दिया, मंदिर में दान दिया, वो प्रॉपर्टी धर्म धार्मिक का होगा, चाहे वो मुस्लिम समाज का हो चाहे हिंदू समाज का हो। ठीक है, आप जोत के खा रहे थे, फिर आगे खाइए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सरकार के नाम से ज़मीन होगा और सरकार का उस पर आधिपत्य होगा। लेकिन धार्मिक में जो है वो भगवान का होता है, ट्रस्ट का होता है, तो भगवान के नाम से सर्वे होगा। उसमें देख रेख जो करता है वो केयर टेकर हो सकता है, सेवक हो सकता है, नौकर हो सकता है, पुजारी हो सकता है, मालिक कभी नहीं होगा। वैसे ज़मीन खरीद बिक्री रोक है, जो भी लोग खरीदते हैं वो संभल जाए, जो लोग बेचते हैं वो भी संभल जाए।
कुछ लोगों ने bihar sarkar की ज़मीनों पर भी कब्जा कर रखा है।
bihar sarkar तो बहुत दूर बैठा हुआ है लोगों की नज़र में, मंदिर का ज़मीन के लिए बहुत दूर बैठा हुआ है, वो अपने भाई का ज़मीन दखल कर लेता है तो कौन बड़का बात हो गया। तो बेईमान का कोई उपाय है?
इस बार इस सर्वे से तो वो सब हट जाएंगे ना।
निश्चित तौर पे जो दखल अगर ये किए हुए हैं, ज़मीन आपके नाम से है, पेपर प्रस्तुत किया तो आपके नाम पर खतियान बनेगा, उनके नाम पर नहीं बनेगा। आपके नाम पर एडमिट होगा, चढ़ेगा, उसका खतौनी होगा, नापी होगा, उसको आपत्ति दर्ज करना होगा। आपत्ति जैसे मैं दखल में आप किए हुए हैं तो किस प्रकार से किए हुए हैं तो आपत्ति दर्ज होगा, उसको टाइम मिलेगा, सेटलमेंट ऑफिसर के यहाँ सुनवाई होगा। सुनवाई में उसमें आपको जाना होगा कि हाँ ये ज़मीन इसलिए हम दखल किए हुए हैं कि इस फलाने में मेरे दादा ने के नाम से था, उसमें ज़्यादा बिक गया, या कोर्ट में हम केस लड़ रहे हैं, टाइटल हमारा है, सुनवाई होगा, तो जो विवादित है उसको छोड़ेगा, उसमें लिखेगा कि कोर्ट के डिसीजन के बाद जो होगा इनका अधिकार होगा, जो कोर्ट डिसीजन करके देगा कि रामलाल का होगा कि श्यामलाल का होगा, तो उसका मान होगा।
अच्छा, एक मौखिक बंटवारा हो जाता है भाई भाई में, उसका क्या उपाय है? मौखिक बंटवारा हो,
नहीं, मौखिक बात देखिए, मौखिक बंटवारा करके आपने अगर जमाबंदी कायम कर लिया या रजिस्ट्री करके कायम कर लिया और उस पर कोई आपत्ति नहीं है तो निश्चित तौर पे आपके नाम पर जाएगा। हाँ, जरूर जाएगा। अगर उसमें कोई भाई पटदार ऑब्जेक्शन करता है कि नहीं बंटवारा जो हुआ मुझे मालूम नहीं है, मेरा साइन नहीं है, मेरी जानकारी में नहीं है, तो पहले ज़मीन में विवाद कम था, ज़मीन का कीमत कम था, ज़मीन जोतने के लिए लोगों के पास पैसे नहीं थे, हर बैल नहीं थे, ट्रैक्टर नहीं थे। अब पहले ज़मीन ज़मींदार जोतते थे, अब ज़मीन जो है हर मजदूर जोतना चाहता है। तो ज़मीन जिसके पास पेपर है वो ज़मीन का मालिक है, जिसके पास नक्शा खतियान के वाला जो कहते हैं उसके आधार पे है, जो है उसको मिलेगा। जो लोग कुछ गड़बड़ किए हैं उनको पेट में दर्द है।
एक अंतिम सवाल है, आप लोगों से अपील कर दीजिए, क्योंकि कई तरह की अफवाहें उड़ रही है, गांव-गांव में अफवाह उड़ रही है, विरोध हो कई लोग कर रहे हैं, कई लोग कर रहे हैं सरकार जमीन से, कई तरह की अफवाहें उड़ा रही है, उसको लेकर लोगों से क्या अपील रहेगी आपकी?
देखिए, ये महागठबंधन ठगबंधन के लोग तो अभी चुनाव में कहा कि खटाखट पचासी सौ रुपया हर महीने साल का एक लाख जाएगा। तो ये ठगबंधन के लोग तमाम कुछ ऐसे गुर्गे हैं जो विदेशी फंडिंग पर नाच रहे हैं बिहार और देश के अंदर। वैसे तमाम दलित, शोषित, वंचित, पिछड़ा अति पिछड़ा के समाज के लोगों से मैं कहना चाहूँगा, अगड़ा समाज के लोगों से भी कहना चाहूँगा कि ज़मीन आपका है, आपका रहेगा, उसका सबूत आपको देखा। सरकार एक इंच ज़मीन लेने नहीं जा रही है, सरकार आपको ज़मीन देने जा रही है। यानी देने के मतलब कहीं हॉस्पिटल खोल रही है, कहीं विद्यालय खोल रहा है, कहीं आपके लिए आवास योजना बना रहा है, कहीं सड़क बना। सरकार ज़मीन देती है, लेती नहीं है। आप दान में दिए, सहयोग किए, वो आपके सरकार का हो गया। सरकार फिर उस जनता के सेवा के लिए करती है। तो मैं तमाम बिहार के उन लोगों से आग्रह करना चाहता हूँ जो ईटी गठबंधन के लोग, चाहे जो अभी नए नए दल के लोग समझाने बुझाने जाएंगे, समझने की आवश्यकता नहीं है। ज़मीन आपका था, आपका रहेगा। वैसे लोग को परेशानी होगी सौ में दस परसेंट लोगों को, जिस लोगों ने ज़मीन पर बेईमानी करके अपने पोजीशन को ले रखा है, ताकत के आधार पर ले रखा है, फर्जी कागज़ के आधार पर ले रखा है, वैसे लोगों को परेशानी होगी। बाकी नब्बे परसेंट को लाभ होगा।
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहा है, bihar sarkar के पूर्व राजस्व मंत्री हैं, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के पूर्व मंत्री हैं, और साफ-साफ इन्होंने कई तरह के सवालों का जवाब दिया है और बताया है किस तरीके से जमीन समस्या में अगर आपको सम-, परेशानी हो रही है, आपको कोई सवाल जानना है तो इन्होंने खुलकर बताया है जिस तरीके से जमीन सर्वे हो रहा है उसको लेकर बताया है और बेईमानों से सावधान कहा है। बेईमानों की इस जमीन सर्वे में चली जाएगी जमीन, जो फर्जी दस्तावेज के आधार पर जमीन कब्जा किए हुए हैं उनकी अब खैर नहीं है। साथ ही साथ कुछ लोगों ने जो जमीनें दान की हैं, अगड़ा हो या कई लोग हैं, उनको लेकर भी इनका साफ साफ कहना है जो जमीनें दान की गई हैं वो मंदिर और जो मुस्लिम वर्ग में है वो मस्जिद को, वो भगवान के नाम पर हो गई हैं जमीनें, तो ऐसे में उनका कुछ नहीं होगा, वो भगवान के नाम पर उस जमीन को ना बेचा जा सकता है ना खरीदा जा सकता है। तो बने रहिए Live Cities के साथ।